Hello everyone, welcome to my channel. हम लोग सॉल्व कर रहे थे Worksheet 4, ओके, और इसका क्वेश्चन नंबर 1, 2 और 3 हम लोग सॉल्व कर लिए थे पिछले वीडियोज़ में। वो सब वीडियोज़ का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या तो फिर आप आई बटन को क्लिक कीजिए, यहाँ से भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो आज के इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे Worksheet 4 के क्वेश्चन नंबर 4, 5 और 6 को, ओके। तो आप देख सकते हैं ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर 4 है और ये क्या कहा गया ना, study the bar graph and answer the question that follows. तो यहाँ पे ये बार ग्राफ को हमको ध्यान से देखना है और यहाँ कुछ क्वेश्चंस दिए हुए नीचे, ये सब क्वेश्चंस का हमको क्या करना है, आंसर करना है, ओके। तो हम क्या करेंगे ना, पहले बार ग्राफ को ध्यान से देखेंगे। तो हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं, यहाँ पे दिया हुआ है क्लास 7 स्टूडेंट्स DAV पब्लिक स्कूल, ओके, ये आप देख सकते हैं। और एक तरफ यहाँ पे दिया गया है बॉयज़ और दूसरा है गर्ल्स। तो ये जो बॉयज़ है इसका बॉक्स वाइट है और गर्ल्स का बॉक्स देखिए आप कैसा है, रेड कलर का, रेडिश कलर का है। एक तरफ दिया हुआ है नंबर ऑफ स्टूडेंट आप देख सकते हैं और दूसरे तरफ आपको दिया हुआ है सेक्शन। तो आपसे पहला क्वेश्चन क्या किया गया है, what does the bar graph represent, ये बार ग्राफ क्या रिप्रेजेंट करता है। सेकेंड क्वेश्चन कहता है in which two sections are the numbers number of girls equal, okay, कौन से सेक्शंस में, दो सेक्शंस में गर्ल्स के संख्या इक्वल है। Which section has the highest number of girls, okay, how many sections have more number of girls than boys. तो अभी हम सॉल्व करेंगे, तो आइए हम पेपर ले लेते हैं। तो यहाँ पे हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन को लिखेंगे क्या, uh, what does the bar graph represent. तो आप देख सकते हैं ये बार ग्राफ क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये बता रहा है number of, uh, boys and girls, okay, number of boys and girls कौन से क्लास के, 7 क्लास के, और कौन से स्कूल के, तो DAV पब्लिक स्कूल के, ओके। तो हम लोग यहाँ पे क्या नोट कर लेंगे ना, uh, इट रिप्रेजेंट या फिर, uh, द बार ग्राफ रिप्रेजेंट्स, हम लोग लिखेंगे the bar graph represents number of boys and girls of class, class 7, okay, class 7 of DAV public school, okay. ये देखिए, ये अपना आंसर होगा, okay. The bar graph represents number of boys and girls of class 7 of DAV public school. तो ये बड़ा सिंपल था।
अब इसके बाद अलग-अलग सेक्शन में कितने स्टूडेंट्स हैं, कितने बॉयज़ हैं, कितने गर्ल्स हैं, वो रिप्रेजेंट कर रहा है। यहाँ पे आप इंक्लूड कर सकते हैं of different sections, okay, of different sections. तो आइए सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं। In which two sections are the number of girls equal. तो कौन से ऐसे दो सेक्शंस हैं जिसमें नंबर ऑफ गर्ल्स इक्वल है। तो आप देखिए ग्राफ को यहाँ पे, ये ग्राफ में आप देख सकते हैं ये सेवन ये, इसमें गर्ल्स कितने हैं यहाँ पे, ये 15 और 10 के बीच में आपको दिख रहा है लाइन, ओके। और यहाँ पर आप डी में देखिए, ये जो लाइन आपका है, हम अगर स्केल से इसको मिलाएं तो ये दोनों सेम देंगे। आप देखिए हम स्केल से मिलाते हैं, ये देख लीजिए, ओके। ये देखिए स्केल से हम मैच कराते हैं तो हमको सेवन ए और सेवन डी में सेम नंबर ऑफ गर्ल्स दिख रहे हैं, ओके। हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पे, seven A and seven D में नंबर ऑफ गर्ल्स क्या है, इक्वल है। Now C, C one is the which section has the highest number of girls. तो which section has the highest number of girls, यानी सबसे ज़्यादा गर्ल्स कौन सा सेक्शन में है। तो आप देखिए ये आपका रेड जो बार ग्राफ है, रेड वाला, ये आपको गर्ल्स रिप्रेजेंट कर रहा है, ओके। और इसमें हम यहाँ देख पा रहे हैं ना, सबसे ज़्यादा किसमें है, बी में, है ना। सेवन बी में गर्ल्स की संख्या ज़्यादा है, तो हम क्या लिखेंगे, सेवन बी, यहाँ पे सी नंबर में हम लिखेंगे सेवन बी, ओके। ये तो हो गया which section has the highest number of girls, ये हो गया आंसर। नेक्स्ट डी नंबर होगा, how many sections have more number of girls than boys, यानी कितने सेक्शंस हैं जिसमें गर्ल्स का संख्या ज़्यादा है बॉयज़ से। तो ये सब दो सेक्शन है, आप देखिए ये अपना सेवन बी में गर्ल्स ज़्यादा है बॉयज़ कम है। फिर यहाँ पे सेवन सी में आप देखिए गर्ल्स ज़्यादा है बॉयज़ कम है। तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे, डी नंबर पे, डी नंबर पे लिखेंगे टू, ओके। दो सेक्शंस ऐसे हैं जिसमें गर्ल्स की संख्या ज़्यादा है बॉयज़ की संख्या से, ओके। चलिए इस तरह से अपना क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट हो जाता है। अब क्वेश्चन नंबर फाइव हमारे पास है, कहता है the following data give gives the number of mathematics and science books purchase by a library during different years, okay. तो ये जो डेटा दिया हुआ है इसमें अलग-अलग ईयर्स में मैथमेटिक्स और साइंस के बुक्स कितने परचेज किए गए लाइब्रेरी में वो दिखाया गया है। कहता है draw a double bar graph. तो इसके लिए ना हम लोगों को ग्राफ पेपर का इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि ये है ग्राफ पेपर, आप देख लीजिए। तो इस ग्राफ पेपर में हम लोग डबल बार ग्राफ को ड्रॉ करेंगे और पिछले वीडियो में हम लोगों ने किया हुआ था, सेम यहाँ पे हम लोग करेंगे, ओके। तो आइए हम लोग कर लें।
तो ये ग्राफ पेपर में हम लोग क्या करेंगे, ग्राफ पेपर में हम लोग को बनाना पड़ेगा लाइन। तो आप देखिए इसमें से सबसे मोटी लाइन आपको दिख रही है, ओके। तो ये जो थिक लाइन है उसमें हम लोग क्या करेंगे, आ, हम लोग एक लाइन ड्रॉ करेंगे हॉरिजॉन्टल और एक लाइन ड्रॉ करेंगे वर्टिकल, ओके। तो हमको कितना चाहिए, मैक्सिमम हम ले लेते हैं सेवन तक। तो one one two three four five six seven ये यहाँ पर आ जाएगा। तो हम यहाँ से ड्रॉ कर लेते हैं कहीं भी बीच में, ओके। जहाँ भी आपको कंफर्टेबल लगे आप वहाँ पे ड्रॉ कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ, ये देखिए आ, हमको ड्रॉ करना है एक लाइन, तो ये ड्रॉ कर लिए। अब जब भी हमको ड्रॉ करना है तो हम पेंसिल का यूज करेंगे, ये हम लोग ध्यान रखें, ओके। चलिए ये हो गया। अब हम क्या करेंगे, हमको लेना है एक, ये तो हॉरिजॉन्टल लाइन हो गया, हम यहाँ पे एरो दिखा सकते हैं, ओके। चलिए एरो दिखा दिए। और फिर हमको लेना पड़ेगा वर्टिकल लाइन, तो ये है हमारे पास, ये ले लिया मैं वर्टिकल लाइन, ये देखिए, ओके। ये भी मैं खींच लेता हूँ यहाँ से। चलिए ये वर्टिकल लाइन हो गया। तो यहाँ भी हम एरो का साइन दे देंगे, ये देखिए एरो का साइन दे दिए हैं। चलिए अब हमको क्या करना है, एक तरफ हमको लिखना है ईयर्स और दूसरे तरफ लिखना है हमको बुक्स, ओके। तो हम लिखेंगे इधर, ये जो अपना हॉरिजॉन्टल लाइन है इसमें हम लिख लेते हैं ईयर्स। चलिए यहाँ पे हम लिखते हैं ईयर्स, तो आइए हम लोग लिखेंगे यहाँ पे ईयर्स, ओके ओके। चलिए ईयर्स लिख दिए। अब हम ये जो हमारा वर्टिकल लाइन है इसमें हम क्या लिखेंगे, इसमें हम लिखेंगे books, okay, number of books लिखें, ओके, नंबर ऑफ बुक्स। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखें, नंबर ऑफ बुक्स। तो ये नंबर ऑफ बुक्स हो गए, ओके। चलिए मैं इसको फिर से रोटेट कर लेता हूँ इस तरह से। अब ये हमारा यहाँ पे हमको जीरो रखना पड़ेगा, ये मेरा स्टार्टिंग है, ओके। चलिए हम लोग हंड्रेड का डिफरेंस ले लेते हैं। कितना का डिफरेंस लेंगे, हंड्रेड का। तो यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट हमने ले लिया हंड्रेड। चलिए इसके बाद सेकंड क्या हो जाएगा, टू हंड्रेड, ओके। इस तरह से आगे बढ़ते चलिए, यहाँ पे हो गया थ्री हंड्रेड, फिर फोर हंड्रेड, फिर five hundred and then six hundred, और इसके बाद हमारे पास हो गया ये सेवन हंड्रेड। क्लियर है, यहाँ तक में मेरा हो जाएगा काम, ओके। अब नेक्स्ट हम यहाँ पे लेंगे, हमको निकालना है क्या, डबल बार ग्राफ है, डबल बार ग्राफ लेना है। तो ये वन हो गया, ये ये फर्स्ट लीजिए, फर्स्ट बार या सेकंड बार, ओके। चलिए हम ले लेते हैं। तो हमको डबल बार ग्राफ लेना है तो हम लोग दो दो काउंट कर लें। ये हो गया फर्स्ट, ओके, ये फर्स्ट हो गया जो कि हमारा लिखा हुआ है टू थाउजेंड नाइन। तो ईयर्स हम यहाँ लिखेंगे टू थाउजेंड नाइन। चलिए दोनों ले लिए। फिर हम फिर हम एक आ, एक ये जो आप देख रहे हैं ये हमको छोड़ देते हैं, ओके। फिर यहाँ से हम आगे लेंगे, ये अपना होगा ये जो फर्स्ट ब्लॉक, ये ब्लॉक है इसको हम छोड़ दिए, हम यहाँ से ये काउंट करेंगे, ये क्या होगा अपना 2010। चलिए 2010 हो गया, फिर हम यहाँ पे छोड़ेंगे, फिर यहाँ से लेंगे कितना 2011। ओके, हमको कहाँ तक जाना है, हमको जाना है 2013 तक। तो ये हो गया 2012 और फिर ये हो गया हमारे पास 2013। ओके, क्लियर है। अब देखिए 2009 में मैथमेटिक्स और साइंस के बुक परचेज किए गए हैं, तो मैथमेटिक्स के कितने हैं 350, तो ये हमारे पास है 300 देखिए, और ये 400 के बीच में यहाँ पे 50 हो जाएगा। तो ये जो मार्किंग हो गया कितना हो गया 350। और उसी ईयर्स 2009 में ही जो साइंस का है वो कितना बुक्स परचेज किया गया 300, तो ये 300। ओके, चलिए अब मैं इसको यहाँ पे बार बना लेता हूँ। ये देखिए ये हो गया साइंस के लिए, ओके साइंस के लिए, और यहीं पे हमारा हो जाएगा मैथमेटिक्स के लिए, ये देखिए। ओके, अब हम क्या करेंगे ना, चूँकि ये डबल बार है तो हम इसको अलग-अलग डिज़ाइन बना देंगे, है ना। तो अलग डिज़ाइन हम कैसे बनाएंगे, तो मान लीजिए कि पहले को हम आ, पहला जो मेरा है मैथमेटिक्स वाला, इसमें हम ले लेते हैं ये पैरेलल लाइंस को, ओके, इस तरह से, ठीक है। ये हमको डिज़ाइन अलग बनाना है, तो ये हमने बना लिया। आप देखिए ये हो गया मेरा मैथ्स का डिजाइनिंग। अब ये जो सेकंड बार है इसको हमको अलग मार्किंग देना पड़ेगा, ये साइंस को रिप्रेजेंट करेगा, तो हम इसके लिए क्रॉस मार्किंग ले लेते हैं। ये देखिए, ओके, डिफरेंस होना चाहिए दोनों में और कुछ नहीं है, ताकि पता चले कि एक मेरा साइंस का है, दूसरा मेरा क्या है, मैथ्स का है। ओके, देखिए दोनों का डिफरेंस हो गया। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे 300 और यहाँ पे लिखना है हमको 350। ओके, अब यहाँ पे हम मार्किंग लिखेंगे टॉप पे, तो टॉप में हम मार्किंग लास्ट में लिखेंगे, पहले इसको हम कंप्लीट कर लें। तो 2010 में आप देखिए कितना परचेज किया गया है, 2010 में जो मैथमेटिक्स है वो है 400, तो आप यहाँ पे 400 तक मार्किंग ले जाइए। ओके, फिर इसके बाद 2010 में ही जो साइंस का बुक परचेज किया गया वो कितना 380, तो 380 मीन्स ये 300 का लाइन है, इसमें 8 पॉइंट हमको काउंट करना पड़ेगा जो स्मॉल आप देख रहे हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8। ओके, तो ये हो गया 8, यानी कि 380 को रिप्रेजेंट करेगा ये। तो इसको भी हम बार बना लेते हैं। आइए यहाँ से हमने क्या किया, ये बना दिया। ओके, ये देखिए, और ये एक मेरा हो गया साइंस का, दूसरा हो गया मैथ्स का। तो पहले हमारा मैथ्स का है, और मैथ्स को हम कैसे रिप्रेजेंट किए हैं, पैरेलल लाइन से। ये देखिए, है ना, पैरेलल लाइन से मैथ्स के बार ग्राफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और जो साइंस वाला है उसको हम कैसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो क्रॉस लगा के। तो यहाँ पे हमको क्रॉस लगाना पड़ेगा। ओके, तो इससे ना हमारा डिफरेंस पता चलेगा कि कौन सा ग्राफ, कौन सा बार मेरा साइंस का है और कौन सा बार मेरा मैथ्स का है। क्लियर? आप समझ पा रहे हैं ना मैं क्या कह रहा हूँ? अब यहाँ पे हम कितना लिखेंगे, हम यहाँ पे लिखेंगे 400 और यहाँ पे लिखना है हमको 380। ओके, इसी तरह से हम आगे भी हम कंप्लीट कर लेते हैं। तो 2011 में बात करें मैथमेटिक्स की, तो मैथमेटिक्स कितना परचेज किया है, कितने बुक्स, तो 520। तो ये देखिए 500 है, तो 500 हम यहाँ पे लिए और इसमें से 2 पॉइंट हम आगे लगे, 1 2, ओके। ये तो ये जो मेरा बन जाएगा ये कितना हो जाएगा, 520 हो जाएगा। ओके, और इसी ईयर्स 2011 में ही जो साइंस का है वो कितना है, साइंस के लिए है 400। ये देखिए साइंस के लिए कितने बुक्स परचेज किए गए, 400, तो ये 400 से मैच करता हुआ। ओके, अब यहाँ पे हम बना लेते हैं क्या, बार। ये बार बना लिए, यहाँ पे हम लोग क्या नोट करेंगे, 520 और यहाँ पे नोट कर देंगे 400। ओके, चलते हैं नेक्स्ट ईयर की ओर। तो 2012 में हम देख पा रहे हैं मैथमेटिक्स का कितना बुक परचेज किया है, 600, तो 600 से यहाँ पे मैच करा दिए। ओके, और साइंस का कितना बुक्स परचेज किया गया है, 450, तो ये 400 है, इसमें 5 लाइन्स हम आगे लेंगे तो इसमें यहाँ तक आएगा। ओके, तो ये हो गया कितना, 450। हम इसको क्या करेंगे, फिर से ग्राफ बना लेते हैं, बार ग्राफ, और हम यहाँ पे टॉप में क्या लिख देंगे, 600, और यहाँ पे लिखेंगे 450। चलिए नेक्स्ट ईयर की ओर बात करते हैं। तो नेक्स्ट ईयर जो अपना होगा 2013 में, इसमें कितना बुक परचेज किया गया है मैथमेटिक्स का, तो मैथमेटिक्स का 650, तो ये 600 है, इसमें 5 हम आगे ले, ले लेते हैं, ये 650 हो गया। और इसके बाद बात कर ले यहाँ पर किसकी, तो साइंस का, तो साइंस का है 600, तो ये 600 हो गया साइंस के लिए। फिर से हम यहाँ पे बार ग्राफ बना, बना लेते हैं। तो ये ग्राफ तो बन चुका है। हम यहाँ पे लिखेंगे क्या, यहाँ पे लिखेंगे 650, ओके, मैथ्स का है और ये 600 क्या है, साइंस का है। चलिए ये तो कंप्लीट हो गया, लेकिन इसमें थोड़ा सा और रह गया, हमको यहाँ पे मार्किंग देना पड़ेगा। तो मार्किंग में हम क्या देंगे ना, यहाँ पे बना लेंगे बॉक्स। ये देखिए हम एक बॉक्स बना लेते हैं यहाँ पर, ओके, और यहाँ पे हम लिख देंगे ये क्या रिप्रेजेंट किए हैं, पैरेलल लाइन से, तो पैरेलल लाइन दिए और यहाँ पे हम लिखेंगे मैथमेटिक्स। क्या लिखना होगा हमको, मैथमेटिक्स। ओके, ये देखिए मैथमेटिक्स, ओके, और जस्ट इसके नीचे हम किसको रिप्रेजेंट करेंगे, हम रिप्रेजेंट करेंगे साइंस को। तो साइंस के लिए हम क्या लिए हैं, साइंस के लिए लिए हम क्रॉस मार्किंग, तो यहाँ पे क्रॉस दिखाएंगे, ये देखिए, और हम क्या लिख देंगे यहाँ पे, साइंस।
ओके, तो इससे हमको क्लियर स्पष्ट हो जाएगा कि ये जो ग्राफ है ये क्रॉस मार्किंग वाला वो साइंस को रिप्रेजेंट कर रहा है, और जो पैरेलल लाइन वाला है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, वो रिप्रेजेंट कर रहा है मैथमेटिक्स के बुक्स की संख्या को। तो बड़े ही आसानी से ना हम इसको यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं। कौन सा, ये है अपना क्वेश्चन नंबर 5, ओके, ये worksheet 4 का। तो आगे हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 6 का। तो क्वेश्चन नंबर 6 है ये, आपको बार ग्राफ नहीं बनाना है, ये जो डेटा दिया हुआ है डेटा को देख करके हमको आंसर कर देना है। ओके, तो कहता है the following data gives the maximum and minimum temperature in degree Celsius. ये क्या है, degree Celsius of the cities on a particular days. Plot on a particular day, plot और double bar graph from this data. यहाँ पे हमको क्या करना होगा, प्लॉट करना पड़ेगा। ओके, हमको लगा कि नहीं करना है, लेकिन नहीं, यहाँ पे ग्राफ बनाना पड़ेगा। तो पहले ये ग्राफ बनाना पड़ेगा, double bar graph from the data. ये जो डेटा दिया हुआ है इसका यूज करके क्या करना पड़ेगा, इसी तरह से सेम हमको बनाना पड़ेगा, जैसे हमने बनाया उसी तरह का सेम बनाना पड़ेगा, double bar graph and answer the question. और हमको क्या करना पड़ेगा, जो ये क्वेश्चंस दिया हुआ है इसका आंसर करना पड़ेगा। मतलब ये क्वेश्चन थोड़ा लेंदी हो गया। ओके, तो कुछ नहीं, चलिए हम लोग कर लेते हैं, है ना, बहुत ही आसानी से कर लेंगे, इसी तरह से हम बनाएंगे। आइए, तो फिर से ना हम लोग यहाँ पे बनाएंगे, यहाँ पे लिखना पड़ेगा ये क्वेश्चन नंबर 6। ओके, और यहाँ पे फिर से हम दो लाइन ड्रॉ करेंगे, एक वर्टिकल लाइन और एक पैरेलल लाइन, हॉरिजॉन्टल लाइन। तो मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ जल्दी से। तो यहाँ पे मैं हॉरिजॉन्टल लाइन ले लिया हूँ और हॉरिजॉन्टल लाइन में हम लोग, मैंने क्या रिप्रेजेंट कर लिया है, सिटी। ओके, अलग अलग जो सिटी है उसको रिप्रेजेंट किए हुए हैं। और इधर ये वर्टिकल लाइन है, इसमें क्या रिप्रेजेंट किए, टेम्परेचर, किसमें, तो डिग्री सेल्सियस में। अब टेम्परेचर हम कितना का डिफरेंस ले लें, हम 10-10 का डिफरेंस ले सकते हैं, या फिर 2-2 का डिफरेंस ले सकते हैं, या 5-5 का, जो आपकी इच्छा आप ले सकते हैं। ओके, तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ 10-10 का डिफरेंस। तो यहाँ पे लिया पहले 10, फिर लिया मैं 20, और फिर लिया मैं 30, और फिर लिया 40। ओके, चलिए यहाँ पे हमको दो टेम्परेचर दिखाना है, पहला तो मैक्सिमम और दूसरा क्या दिखाना है, मिनिमम। तो दिल्ली की बात की जाए तो दिल्ली का जो था मैक्सिमम टेम्परेचर और मिनिमम टेम्परेचर, तो मैक्सिमम टेम्परेचर यहाँ पे है 23, तो ये देखिए 20 है और इसमें हम 3 लाइन को काउंट करेंगे, 1 2 एंड 3, ये हो गया क्या 23, तो ये 23 रिप्रेजेंट करेगा। ओके, और जो इसका मिनिमम टेम्परेचर होगा वो कितना है 20, तो ये हो गया 20। तो यहाँ पे हम बार ग्राफ बना लेते हैं। चलिए यहाँ पे हम बना लिए ये ग्राफ, ये देखिए। ओके, और ये बन चुका। तो अब हमको क्या करना पड़ेगा, मार्किंग करना पड़ेगा। तो मार्किंग करना पड़ेगा तो मैक्सिमम यहाँ पे कितना है 23 और ये है 20। तो इसको हम क्या करें, पहला तो हम ले लेते हैं आ, ये डैश लाइन ले लेते हैं। ओके, चलिए डैश डैश ले लेता हूँ मैं यहाँ पे। ओके, डैश डैश, और इधर मैं क्या ले लूँ, इधर हम ले लेते हैं सर्कल ले लेते हैं। चलिए सर्कल से रिप्रेजेंट कर देते हैं। ओके, तो ये क्या हुआ ना, दोनों का रिप्रेजेंटेशन अलग हो गया। ओके, खाली ये आपको अगर आपके पास कलर है तो आप कलर कर सकते हैं। तो ये हो गया मेरा पहला। इसी तरह से हम सेकंड की बात करेंगे। सेकंड सिटी क्या है मेरा, बेंगलुरु। तो इसमें मैक्सिमम टेम्परेचर कितना है 20, तो मैक्सिमम टेम्परेचर हम 20 दिखाएं। ओके, और मिनिमम टेम्परेचर कितना है 19, तो जस्ट इसके नीचे एक लाइन हमको करना पड़ेगा। ओके, चलिए अब फिर यहाँ से हम ग्राफ बना लें स्केल के हेल्प से। ये बार हो गया, ये देखिए पहला बार। अब इसको रिप्रेजेंट करेंगे अलग अलग मार्किंग से। तो डैश डैश से हम क्या कर रहे हैं, डैश डैश से हम मैक्सिमम टेम्परेचर को दिखा रहे हैं, और ये जो सर्कल बना दिए हैं इससे हमारा क्या हो रहा है, ये मिनिमम टेम्परेचर को दिखा रहा है। तो मैक्सिमम कितना है 20 और मिनिमम कितना है 90। इसी तरह से श्रीनगर की बात कर ले तो श्रीनगर में मैक्सिमम कितना है 10 और मिनिमम कितना है 4, तो ये 5 होगा, इसके जस्ट नीचे लेंगे। ओके, आइए हम इसको फिर बना लें यहाँ पे। ये तो ये है ना सिंपल, बहुत ही सिंपल है और ये इम्पोर्टेंट भी है, इसको आप ध्यान रखिएगा। इसको हम डैश डैश से दिखाएं, इसको हम सर्कल से दिखा दिए। क्लियर हो गया। नेक्स्ट यहाँ पे हम क्या लिख देंगे 10 और यहाँ पे लिख देंगे 4। और इसके बाद हमारे पास अगला सिटी है मुंबई। ओके, मुंबई में मैक्सिमम है हमारे पास थर्टी, थर्टी ये देखिए 30, और मिनिमम कितना है 28, तो दो लाइन हम नीचे आ जाएंगे। ओके, फिर यहाँ पे बना लेंगे, आइए। और अगला जो लास्ट सिटी है चेन्नई, इसको भी हम कर लें। तो चेन्नई में मैक्सिमम टेम्परेचर 32, तो ये 30 है, इससे थोड़ा आगे जाएगा, और मिनिमम 27 यहाँ तक आएगा। ओके, इसको हम बना लें ग्राफ। तो ये अपना चेन्नई का भी बन गया 32 और 27। यहाँ पे हम इंडिकेशन लिखेंगे, ये डैश डैश जो दिए हुए मैक्सिमम टेम्परेचर को दिखा रहा है। ओके, और यहाँ पे जो सर्कल हम बना रहे हैं छोटा छोटा, ये क्या बता रहा है ना, मिनिमम टेम्परेचर को बता रहा है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे मिनिमम टेम्परेचर। ओके, किसमें, तो डिग्री सेल्सियस में। तो ये अपना बन के हो जाता है तैयार। ये था बार ग्राफ बनाने के लिए, बार ग्राफ हम लोग बना लिए। अब यहाँ पे हमको आंसर करना है क्वेश्चंस का।
तो ये जो क्वेश्चन है हमारे पास कहता है पहला A, which city shows the maximum difference in days temperature. सबसे ज़्यादा डिफरेंस कहाँ है आपको, देखिए यहाँ पे है आपका 3 डिग्री का डिफरेंस, यहाँ पे, अ, 1 डिग्री का डिफरेंस, यहाँ पे 6 डिग्री का डिफरेंस, यहाँ पे, अ, 2 डिग्री का, यहाँ पे 5 डिग्री का। तो सबसे ज़्यादा कहाँ पे डिफरेंस आपको दिख रहा है, आपको दिख रहा है श्रीनगर में। हम लोग क्या आंसर करेंगे, हम लोग आंसर करेंगे श्रीनगर। ओके, तो यहाँ पे हम फर्स्ट में लिखेंगे 6 का श्रीनगर, श्रीनगर हो गया। नेक्स्ट हमारे पास बी नंबर पे क्या होगा वो देखें। तो बी नंबर में क्वेश्चन है, आ, which city shows the minimum difference in days temperature. सबसे कम डिफरेंस कहाँ दिख रहा है, यहाँ पे है 5 का, यहाँ पे 2 का, यहाँ पे 6 का, यहाँ पे 1, यहाँ पे 3। तो क्या हुआ ये बेंगलुरु। ओके, तो हम लोग क्या नोट करेंगे, बेंगलुरु। तो ये बी नंबर पे हम लोग लिख दिए बेंगलुरु। अब आते हैं सी नंबर पे। सी नंबर पे क्या क्वेश्चन है देखें। सी नंबर पे क्वेश्चन कहता है which are the hottest and the coldest cities. कौन सबसे ज़्यादा गर्म है, कौन सबसे ठंडा है। तो आप देखिए सबसे ज़्यादा गर्म आपको दिख रहा है यहाँ पे 32 डिग्री सेल्सियस है, वो चेन्नई है। और सबसे कम टेम्परेचर आपको कहाँ दिख रहा है, श्रीनगर में। ओके, जो कि 4 डिग्री सेल्सियस है। तो which city is the hottest, तो हॉटेस्ट सिटी क्या हो जाएगा, चेन्नई, एंड कोल्डेस्ट सिटी क्या हो जाएगा, श्रीनगर। तो हम लोग क्या नोट करेंगे सी नंबर में, हॉटेस्ट सिटी चेन्नई और कोल्डेस्ट सिटी श्रीनगर। ओके, तो इस तरह से हम लोग यहाँ पे कंप्लीट कर लिए Worksheet 4 के क्वेश्चंस को। So I hope this video lesson is helpful for you. So please like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious.